हम काशी काबा के राही, हम क्या जाने झगड़ा बाबा, अपने दिल में सबकी उल्फत, अपना सबसे रिश्ता बाबा। हर इंसान में नूर खुदा है, सारी किताबों में लिखा है, वेद हूँ या इंजील मुकद्दस या कुरान की गीता बाबा। इन अल्फाजों को लिखने वाले मशहूर उर्दू शायर, गीतकार और उर्दू कवि Anwar Jalalpuri आज हमारे साथ हैं। सर नमस्ते, आपका DD News में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, आदाब, शुक्रिया।
अनवर साहब, आप अंग्रेजी साहित्य के लेक्चरर रहे हैं, उर्दू के आप शायर हैं, तो भगवत गीता का अनुवाद करने का विचार आपको कैसे आया?
देखिए, हर पढ़े लिखे आदमी को अगर दुनिया को समझना है तो उसे कम से कम तीन भाषाएं जानना ज़रूरी है।
बिल्कुल,
भाषाएं जब हम पढ़ते हैं तो हमारा दिमाग जो है उसमें विस्तार आता है, फैलाव आता है। इसका मतलब ये है कि जब तक हम दूसरों को नहीं समझ सकेंगे तब तक हम अपनी भी समीक्षा सही नहीं कर सकेंगे।
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
तो जितना प्यार मुझे मीर से है उतना ही मीरा से है, जितना कबीर से है उतना ही नज़ीर से है।
अरे वाह,
तो मैं दूसरों को समझने की कोशिश करना ये मेरा स्वभाव है। मैंने मीर को पढ़ा तो मुझे मीरा को भी पढ़ना चाहिए था। मैं अगर कुरान पढ़ता हूँ तो मुझे गीता भी पढ़नी चाहिए। बहुत बड़े लोग हैं, साक्रेटीज़, प्लेटो, अरिस्टोटल, ये सब चौबीस सौ साल पहले के लोग हैं। गौतम बुद्ध भी ढाई हज़ार साल पहले के लोग हैं। तो गीता तीन हज़ार साल पहले की किताब है और गीता को अगर आप पढ़िए तो ज़िंदगी का कोई पहलू ऐसा नहीं है जिसको भगवान कृष्ण ने टच न किया हो। गीता जो है ये पहली कोशिश है, इंसानियत को संदेश देने की पहली कोशिश का नाम गीता है।
बहुत
और उससे पहले या उस वक्त कोई इतना बड़ा दिमाग नहीं मौजूद था जो, जो बाद में हुए लोग। इसका मतलब यह है कि गीता एक ऐसा सूरज है, ज्ञान का ऐसा सूरज है जिसकी किरणें ही फैली हैं दुनिया में ज्ञान के रूप में।
बहुत बढ़िया,
तो बाद का जो ज्ञान है वो कहीं ना कहीं से श्रीमद् भगवत गीता के ज्ञान की परछाई लगता है। एक गुण तो गीता का ये है, और दूसरा गुण गीता का अजीब व गरीब है, वो ये कि गीता बगैर तर्क के कुछ नहीं मानती।
भगवान कृष्ण भगवान है, अर्जुन एक आम आदमी है, लेकिन भगवान की भी कोई बात बगैर तर्क के वो मानता नहीं, छेड़छाड़ करता कि ये कैसे नहीं, ये इसे आप हमें समझाइए।
बिल्कुल।
और आखिर होते होते भगवान को अपना विश्व स्वरूप दिखाना पड़ता है, तब उसके समझ में आता है कि अरे ये तो मैं बहुत गलतफहमी में था।
अनवर साहब, Sanskrit को उर्दू में आपने ढाला, वो भी काव्यात्मक रूप में, तो ये कैसे संभव हुआ?
जी जी। पर्शियन और Sanskrit की ग्रामर एक जैसी है, पर्शियन और Sanskrit के शब, की शब्दावली एक जैसी है।
अच्छा।
जैसे Sanskrit में है मातृ, हम हिंदी में लाए उसे माता हमने कहा।
जी।
ये चीज़ Sanskrit फारसी में जब पहुंची, पर्शियन में पहुंची, तो ये मातृ माता वहाँ मादर हो गई।
मादर।
और यही आगे बढ़ी तो जर्मन जा कर के ये मेटर हो गई, और यही अंग्रेज़ी में आकर के मदर हो गई। तो Sanskrit असल में जननी है। हिंदुस्तान की पहली ज़बान, पहली भाषा Sanskrit है जो हज़ारों साल पुरानी है। हिंदुस्तान की दीगर भाषाएं जो हैं ये उसी का की शाखें हैं, ब्रांचेज हैं। और मैं, मेरी समझ में आता है कि Sanskrit की जो आखिरी ब्रांच है, जो सबसे रिफाइंड ब्रांच है, वो उर्दू है।
अरे वाह, बहुत बढ़िया।
तो इसलिए कि कोई भी बच्चा कहीं पर भी हो तो आप भले न पता चलता हो कि इसके माँ बाप कौन है, लेकिन डीएनए वगैरह टेस्ट करके जब आप पता लगाएंगे तो कहीं ना कहीं से उसके माँ बाप का पता चलेगा। तो उसी तरह से उर्दू है जो हमारी आखिरी ज़बान है, जिसकी उम्र अभी कुल पाँच छः सौ बरस है। चार पाँच हज़ार साल के भारत का जो वातावरण है, भाषाओं का जो मिलन है, इंसानों के ख़यालात का जो संगम है, इसी ने भाषाओं को बनाया है।
अनवर साहब, Sanskrit श्लोकों को आपने उर्दू में छंदबद्ध किया, तो ये जटिल काम रहा या आपने आसानी से करा?
देखिए, Sanskrit का मैंने एक श्लोक पढ़ा, उसका मैंने अनुवाद तर्जुमा हिंदी में पढ़ा। अब मैंने देखा कि इसका तर्जुमा महात्मा गांधी ने क्या किया, बाल गंगाधर तिलक ने क्या किया, विनोबा भावे ने क्या किया, आचार्य रजनीश ने क्या किया, तो मैंने ट्रांसलेशन पढ़ा। फिर मैंने देखा कि कुछ उर्दू वालों ने क्या किया, वो भी मैंने पढ़ा। फिर उसकी व्याख्या मैंने पढ़ी कि ये व्याख्या जो है ये किसने क्या की है। व्याख्या का मैंने सारांश बनाया अपने दिमाग में और उस सारांश को मैंने शायरी में ढाला।
के रूप में ढाला। हम्म।
तो अब चूंकि बेसिकली बुनियादी तौर पर, नेचुरल तौर पर मैं पोएट हूँ, तो प्रोज़ को पोइट्री में ढालने में मुझे आसानी होती है।
ये श्रीमद् भगवत गीता के जो श्लोक हैं, आप मेरी किताब पढ़ेंगे देखेंगे मैंने श्लोक नंबर तक दे दिया है, ताकि कोई ये ना कह सके कि साहब इन्होंने पता नहीं क्या कर दिया।
जी, जी, जी।
जैसे मिसाल के तौर पर पहला श्लोक जो है श्रीमद् भगवत गीता का, वो ये है कि अंधे धृतराष्ट्र ने संजय से पूछा, बताओ युद्ध क्षेत्र और धर्म क्षेत्र में मेरे और पांडवों के बेटों का क्या हाल है। तो मैंने उसे फैलाया कि धृतराष्ट्र आंखों से महरूम थे, मगर ये न समझो कि मासूम थे।
बहुत बढ़िया।
उन्हें भी थी ख्वाहिश की दुनिया है क्या, अंधेरा है क्या और उजाला है क्या। वो एक शख्स संजय पड़ा जिसका नाम, वही उनसे आखिर हुआ हम कलाम। उसे रब ने ऐसी नज़र बख्श दी कि बिन देखे हर एक शय देख ली। धृतराष्ट्र राजा भी थे, बाप भी, समझते थे वो पुण्य भी पाप भी, मोहब्बत से बेटों की सरशार थे, अजब तरह के वो भी किरदार थे।
बहुत सुंदर।
उन्हें थी ये ख्वाहिश कि सब जान लें, सभी लड़ने वालों को पहचान लें। कहानी तो संजय सुनाता रहा है, मैदान में क्या बताता रहा। वो मैदान जो था जंग ही के लिए, वो मैदान जो था जंग ही के लिए, वहीं से जले धर्म के भी दिए।
वाह, बहुत सुंदर।
यह गीता की बड़ी ख़ास बात है कि जंग के मैदान से अमन और शांति का पैगाम जा रहा। ये बहुत अजीब व गरीब बात है कि जहाँ सिर्फ एक दूसरे को जीतने का शौक़ है, वहाँ से लॉर्ड कृष्णा ने, कृष्ण भगवान ने मानवता को अमन और शांति, प्यार, मोहब्बत और भाईचारे का पैगाम दिया।
तो ये जो आपने अभी हमें अनुवाद सुनाया, धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता, जो दो लाइनों का श्लोक था उसका आपने नौ पंक्तियों में अनुवाद किया है, फैलाना पड़ा क्योंकि आप जी, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर।
जी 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 जी, ये फैलाना पड़ा ताकि समझ जाए लोग।
तो सर आप हमें कुछ और श्लोकों का, जैसे कि यदा यदा ही धर्मस्य या फिर कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन का किसी का।
हाँ जी जी जी, ये देखिए, यदा यदा आ, का तर्जुमा होता है अनुवाद। फ़राइज़ से इंसान हूँ बेजार जब, हो माहौल सारा गुनहगार जब, बुरे लोगों का बोलबाला रहे, न सच बात को कहने वाला रहे, कि जब धर्म का दम भी घुटने लगे, शराफत का सरमाया लुटने लगे, तो फिर जग में होना है ज़ाहिर मुझे, जहाँ भर में रहना है हाजिर मुझे, बुरे जो हैं उनका करूँ ख़ात्मा, जो अच्छे हैं उनका करूँ मैं भला, धर्म का ज़माने में हो जाए राज, चले नेक रास्ते पे सारा समाज, इसी वास्ते जन्म लेता हूँ मैं, नया एक संदेश देता हूँ मैं।
बेजार।
कर्मण्येवाधिकारस्ते का ये बहुत मशहूर दोनों हैं।
जी।
अब इसको मैंने फैलाया कि नहीं तेरा जग में कोई कारोबार। भगवान कृष्ण अर्जुन के माध्यम से कह रहे हैं कि नहीं तेरा जग में कोई कारोबार, अमल ही के ऊपर तेरा अख्तियार।
बहुत अमल ही के ऊपर।
कर्म, अमल कर्म, अमल ही के ऊपर तेरा अख्तियार, अमल जिसमें फल की भी ख्वाहिश न हो, अमल जिसमें फल की भी ख्वाहिश न हो, अमल जिसकी कोई नुमाइश न हो, अमल छोड़ देने की ज़िद भी न कर, तू इस रास्ते से कभी मत गुजर। ये इसको यूँ मैंने फैलाया।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर सर।
अपने बारे में वो बताते हैं ईश्वर का कॉन्सेप्ट क्या है गीता में कि गुनाहों से वो शख्स पाए नजात, हैं, अज़ल से जो समझे कि है मेरी ज़ात आदिकाल से। ये भगवान खुद कहते हैं कि वो शख्स तमाम पाप गुनाहों से नजात पा जाएगा, अज़ल से जो समझे कि है मेरी ज़ात, जो ज्ञानी मुझे सबका खालिक कहें, मुझे सब जहानों का मालिक कहें, वो समझे कि मैं जन्म लेता नहीं, मैं ज़िंदा हूँ, ज़िंदा मैं मरता नहीं।
वाह, बहुत सुंदर,
ये तसव्वुर में यूँ उनके रहता हूँ मैं, वो सुनते हैं जो कुछ भी कहता हूँ मैं, आ, मेरे ज़िक्र से उनको राहत मिले। भगवान कहते हैं कि जो ज्ञानी हैं वो मेरे ज़िक्र से उनको राहत मिले, सुकून चैन पाएँ मसर्रत मिले। हम्म, है मखलूक जितनी सभी आपसे। अब अर्जुन के कुछ समझ में आता है तो कहता है कि अच्छा, इसका मतलब यह है कि है मखलूक जितनी क्रिएचर्स है, मखलूक जितनी सभी आपसे, हर एक शय की है ज़िंदगी आपसे। हम्म, तो फिर भगवान फिर कहते हैं कि अच्छा तुम इतना समझ गए तो अब सुनो, मैं हूँ इब्तिदा इंतहा मैं ही हूँ, आदि मैं ही हूँ, अंत मैं ही हूँ, जो है दरमियाँ वो खला मैं ही हूँ, बीच में जो स्पेस है वो मैं ही हूँ, जो कुछ है आदि मैं, अंत मैं, बीच मैं, हम्म, मैं ही अव्वल मैं ही आखिर, हम्म, मैं ही ज़ाहिर मैं ही बातिन।
बहुत सुंदर।
ये कुरान में है, हुवल अव्वल हुवल आखिर हुवल ज़ाहिर हुवल बातिन, बिल्कुल सेम।
जी जी, अच्छा, जी जी, और सेम बात। अनवर साहब, मैंने आपके वासांसि जीर्णानि यथा विहाय और नैनम छिंदंती अनुवाद पढ़ा था, मुझे बहुत सुंदर लगा, सुना था मैंने आपके मुंह से कहीं, तो आप उसको ज़रा हमें बताइए।
इस बात को गीता में बहुत ही सलीके से कहा गया है कि बदन रूह की सिर्फ पोशाक है, बदन रूह की सिर्फ पोशाक है, वगरना ये तन तो फ़कत खाक है।
बहुत
वगरना ये तन तो फ़कत खाक है, लिबासे कोहन तो बदलना ही है। पुराना लिबास, लिबासे कोहन तो बदलना ही है, नया पैरहन फिर पहनना ही है। बदन त्याग कर जाने जाती कहाँ, बदन त्याग कर जाने जाती कहाँ, नया ढूंढ लेती है कोई मकान, नया ढूंढ लेती है कोई मकान। और आत्मा के लिए क्या अच्छी बात भगवान ने कही कि न हथियार करते हैं ज़ख्मी इसे, न हथियार करते हैं ज़ख्मी इसे, न तो आग ही है जलाती इसे। भिगोने की ताकत न पानी में है, भिगोने की ताकत न पानी में है, अजब बात इसकी कहानी में है।
अनवर साहब, उर्दू से आपकी Sanskrit तक की यात्रा साहित्यिक के साथ साथ सांस्कृतिक भी रही होगी।
गंगा जमनी तहजीब यही है कि आप अपने में सिमटिए नहीं, इतना फैल जाइए कि दूसरों को गले लगाने का हुनर आप सीखें। तो और ये हुनर तभी मालूम होगा जब आपकी यात्रा Sanskrit से शुरू होकर उर्दू तक आएगी, या आप उर्दू के हैं तो Sanskrit की शिखा, शिखर पर, उसकी चोटी पर पहुंचने का प्रयास आपका होना चाहिए।
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
तो जो मेरा सारा काम जो है वो साहित्य और Sanskrit के मिलन का ही काम है।
अनवर साहब, आपका यहाँ आने के लिए और हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।